हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं ऑल Exams Hub चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए जो वैकेंसी लाया हूँ वो है Kerala Public Service Commission की तरफ से, यानी कि ये गवर्नमेंट जॉब है। और यहाँ से मैं आपको दिखा दूँ कि ये जो वैकेंसी है वो है high school teacher Hindi subject के लिए, और यहाँ पर जो आपकी सैलरी रहने वाली है वो है forty one thousand three hundred rupees से लेकर के एट्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़ में ये वैकेंसी रहने वाली है। ओके, लेकिन आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं पहले आपको बताता हूँ कि इसमें आपको अप्लाई कैसे करना है, बाकी की डिटेल मैं आपको बाद में बताऊँगा। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और हमारे Telegram Channel को ज़रूर से ज्वाइन कर लें सभी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस के लिए, और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, अप्लाई करने के लिए आपको डायरेक्ट इस वेबसाइट पर विजिट करना होगा और इस वेबसाइट पर आप आकर के सबसे पहले आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद के सामने ये पेज आ जाएगा रजिस्ट्रेशन का। यहाँ पर आप अपने सबसे पहले जो है नेम यहाँ पर एंटर करेंगे और अपना नेम एक बार यहाँ पर और एंटर करेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप gender, father's name, mother's name, religion, caste, sub caste, जो भी चीज़ें हैं वो सब आप यहाँ पर फिल करेंगे। आईडी प्रूफ में आप क्या चीज़ देना चाह रहे हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए अगर आधार देना चाहते हैं तो आधार सेलेक्ट करके यहाँ पे आधार डिटेल्स वगैरह जो है, आधार नंबर इफ़ अवेलेबल, जो भी चीज़ें हैं वो सब यहाँ पे फिल करेंगे। फ़ोन नंबर फिल करेंगे और एक यूज़र आईडी बनाएंगे आप यहाँ पे विदाउट स्पेस, यानी कि यूज़र आईडी का मतलब जैसे कि मान लीजिए मैं बनाता हूँ यहाँ पे, ये मैंने एक यूज़र नेम बना दिया और ये देखिए इसमें बता रहा है कि यूज़र आईडी नॉट अवेलेबल, तो हमें यहाँ पे कुछ चेंज करना होगा जिससे कि यहाँ पे ये इसको एक्सेप्ट कर ले। ये देखिए यूज़र आईडी इज़ अवेलेबल आ गया। अब हम इस यूज़र आईडी को यूज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद confirm user ID, same user ID आप यहाँ पे एक बार और डालेंगे, पासवर्ड क्रिएट करेंगे और यहाँ पे ये कैप्चा कोड डाल करके डिक्लेरेशन पे टिक करेंगे और रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद आपको वापस से यूज़र आईडी और पासवर्ड और ये कैप्चा कोड डाल के लॉगिन करना होगा और अपना फॉर्म फिल करना होगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, ये तो मैंने आपको दिखा दिया था। अब मैं आपको बता दूं कि ये अलप्पुझा जो प्लेस है यहाँ पे थर्टीन वैकेंसीज़ हैं, कोट्टयम में एट वैकेंसीज़ हैं हाई स्कूल टीचर हिंदी के लिए, थ्रिसर में इलेवन वैकेंसीज़, इडुक्की में वन एंड कासरगोड में सेवनटीन वैकेंसीज़। ये इनके अलग अलग जो डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पर जो है ये डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज़ हैं। अब हम बात करते हैं आगे मेथड ऑफ अपॉइंटमेंट जो आपका होगा वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होगा। एज लिमिट यहाँ पे जो है वो अठारह से चालीस साल के बीच में है, जिसमें कि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो इसके बीच में ही जो है वो होनी चाहिए। ओके, एंड यहाँ पे क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पे उन्होंने कहा है कि a degree in Hindi conferred और recognised by the university in Kerala आपके पास होना चाहिए, या फिर a title of oriental learning in Hindi awarded और recognised by the universities in Kerala आपके पास होना चाहिए, या फिर Praveen of Dakshina Bharat Hindi Prachar Sabha Madras with a pass in S S L C examination conducted by the commissioner for government examination Kerala और इट्स इक्विवेलेंट।
या फिर आपके पास होना चाहिए। ये नीचे और भी जो है क्वालिफिकेशन लिखी हुई है, ये आपके पास होनी चाहिए। और साथ ही ट्रेनिंग क्वालिफिकेशन यानी कि जो आपका teaching जो कोर्स होता है यानी कि बीएड आपके पास होना चाहिए, या फिर diploma certificate in language teacher in Hindi issued by the commissioner for government examination Kerala. तो इनमें से अदर नीचे और भी चीज़ें दी हुई हैं, अगर आपके पास ये हैं तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम्पशंस यहाँ पे नीचे दिए हुए हैं जो भी एज रिलेटेड, या फिर जैसे कि यहाँ पे लिखा है candidates who have qualified C TET NET SET M Phil in respective subject and M Ed in any subject are exempted for acquiring TET. तो ये सारी चीज़ें जो हैं नीचे यहाँ पे दी हुई हैं और स्पेशल कंसेशन वगैरह यहाँ पे नीचे और दिया हुआ है। और बाकी uh, जो मैंने डिटेल है फॉर्म भरने की वो आपको बता ही दी है। लास्ट जो डेट है वो है 18 जनवरी रात 12 बजे तक आपको फॉर्म जो है वो फिल करने हैं। तो पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है, सिंपल सा फॉर्म है, आप इसको आराम से भर सकते हैं और जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसी तरीके की teaching vacancies, non teaching vacancies और PhD Admissions से रिलेटेड वीडियो देखते रहने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।